ओम नमस्षिवाई तंत्र के रचेटा भगवान शिव को मेरा नमस्कार है आज पूर्णीमा है और पूर्णीमा का जो दिन है वो बहुत ही उत्तम माना गया है किसी भी तंत्र प्रयोग के लिए और बहुत दिनों से कोश्चिन्स आ रहे हैं बहुत से कमेंट्स आ रहे हैं, मेल बिल रहे हैं जिसमें की पूछा जा रहा है कि इंदरिजाल के मंत्र बताएं, इंदरिजाल के जो गुप्त मंत्र हैं उनको साज़ा गए तो देखिए बहुत ही खतरनाक होते जो इंदरिजाल के मंत्र होते हैं क्योंकि जब ये एक बार किसी पर लग जाते हैं तो इनको हटाना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए मैं कम ही बताता हूँ इंदरिजाल के मंत्र और उन में से एक मंत्र आज मैं आपको बताऊँगा। पहली बार जो इंदरिजाल का मंत्र होगा, जिससे कर देने से सामने वाला जो भी होगा वो आप पर मोहित हो जाएगा। ये इतना भयंकर मंत्र है कि इसको रोकना बहुत मुश्किल है। और ये शाबार मंत्रों में आता है जो कि स्वेम सिद्ध होते हैं। इनको सिद्ध करने की कोई जरूत नहीं होती। बस आपको जो है आपका जो भी साध्या है उसका स्वरण करते हुए ये मंत्र अपने मन हिवन बोल देना है। और जो भी आपकी आकांश है जो भी आपकी कामना है वो स्वेता ही पूरी हो जाएगे। आप देखते रह जाएगे कि आपकी ये काम कैसे बन गए। तो बहुत बड़ी कहानी है इंद्रिजाल की कभी फुरसत मैं आपको सुनाओगा। अभी मैं आपको मंत्र बताता हूँ। ओम नमो भगवते रुद्रानी चमुनदानी। बीच में यहां पर आपको अपने साध्य वैक्ति का जिसको भी आप अपने और आकर्षित करना चाहते हैं उसका नाम लीजेगा। मं वश्यम कुरू कुरू स्वाहा। मंत्र एक बार फिर से ओम नमो भगवते रुद्रानी चमुनदानी। उसका नाम मं वश्यम कुरू कुरू स्वाहा। अब ये जो मंत्र है आपको उत्तर दिशाकी और मुख करके जिसका भी वशिकर्ण करना हो उसका स्मरण करते हूं उसका ध्यान करते हूं ये मंत्र जो आपको 21 बार बोलना है रोंस इस मंत्र को 21 बार बोलिएगा और जब ये आप करें तो अपने सामने अपने इश्ट की मूर्ती कोई फोटो लगा कर उनसे आग्या लेकर एक दीपक जलाकर उसकी जो लौँ होगी उस पर हाथ रखकर अगनी को साक्षी मान कर ये कीजेगा अगर दिल में सच्चा प्यार हुआ तो इस मंत्र को प्रभाव दिखाने में एक घंटा भी नहीं लगा ये उन मंत्रों में से आता है जो की तीर के तरह चलते हैं इसको कोई रोक नहीं सकता एक बार ये आपने कर दिया तो सामने वाला जहां कहीं भी ओ चाहे किसी और देश में हो जहां पर भी वो बैठा होगा ये मंत्र उस पर बिजली के तरह प्रबावाब करेगा आप यहां बोलिये वहां पर उस पर असर होना शुरू हो जाएगा बस एक छोटी से विनिती है कि इसका कभी भी दुरुपयोग ना भरे क्योंकि अगर दिल में सच्चा प्यार नहीं है और फिर आप ये करते हो तो ये किसी काम करेंगे आपको लाब के जगा हानी भी हो सकती है जब भी इस मंतर का प्रयोग करें तो थोड़ी सी सावधानी रखते हैं क्योंकि ये जो मंतर है ये मैंने इंद्रिजाल से लिया है बहुत ही खतरनात मंतर है और जिसको देखना हो कि तंतर का चमतकार क्या होता है कैसे ये चीजे काम करते हैं वो इसको जरूर आज मांके देखें आपको तीन दिन के भीतर भीतर जो भी आपका साध्य होगा वो आपके कदमों में मिलेगा अगर इसके बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो मुझे कॉल किजेगा और आप मेरी वेबसाइट पर जाकर इसके बारे में ज़्यादा पढ़ सकते हैं सर्स्टॉप्स डॉट कॉम पर नहीं वाद झाल